जालौन के पुलिस क्षेत्राधिकारी ने छापेमारी के दौरान बालू से भरे ओवरलोड ट्रकों को बरामद किया। दो ट्रकों को कब्जे में लेकर पुलिस जांच में जुटी है।
जौनपुर में संदीप वर्मा ने अभी हाल ही में कोच पुलिस क्षेत्राधिकारी का चार्ज ग्रहण किया है, जिसके बाद छापामारी के दौरान तीन बालू से भरे डंपर और दो ट्रक खड़े हुए मिले। वहां ना तो इन ट्रकों के ड्राइवर थे, न ही कोई कागजात मिले, जिस पर पुलिस ने खनन विभाग और परिवहन विभाग को सूचना दी है। पुलिस ने इन ट्रकों को कब्जे में ले लिया है। जालौन से जितेंद्र कुशवाहा की रिपोर्ट, prime TV.
कन्नौज में एक शख्स की गुंडई देखने को मिली। खुद को बीजेपी कार्यकर्ता बताने वाले शख्स का आरोप है कि उसने बिजली विभाग के अभियंता के घर तोड़फोड़ और गाली गलौज की।
कन्नौज में खुद को बीजेपी कार्यकर्ता बताने वाले एक दबंग की गुंडई देखने को मिली है। राजीव अवस्थी नाम के कथित नेता ने कलेक्ट्रेट में बने ऑफिसर कैंपस में अपर पुलिस अधीक्षक के आवास के ठीक सामने बने बिजली विभाग के अधिशासी अभियंता के घर में घुसकर तोड़फोड़ की और जमकर गाली गलौज भी की। कथित तौर पर ये बीजेपी कार्यकर्ता ने पहले फोन पर अधिशासी अभियंता को मारने पीटने की धमकी दी थी और फिर रात में उनके घर में घुसकर जमकर उत्पात मचाया। मामला कलेक्ट्रेट परिसर में ऑफिसर कॉलोनी का है। पीड़ित बिजली विभाग के अधिशासी अभियंता की माने तो राजीव अवस्थी ने पहले फोन पर मिलने की बात कही और जब अभियंता ने घर पर मिलने से मना कर दिया तो करीब नौ बजे के बाद राजीव अवस्थी अपने साथी के साथ घर पहुंचा और तोड़फोड़ की। पुलिस ने आरोपी नेता पर केस दर्ज कर लिया है। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी है। कन्नौज से अलीमुद्दीन की रिपोर्ट, prime TV.
Mohanlalganj में स्वयंसेवी संस्था में विश्व अर्थ दिवस मनाया गया। इस मौके पर शनिवार को रैली निकाली। लोगों को जागरूक करने के लिए पृथ्वी को प्रदूषण मुक्त करने के नारे लगाए।
लखनऊ के मोहनलालगंज के डेहवा में स्वयंसेवी संस्था ने अध्यापकों व बच्चों ने विश्व अर्थ दिवस के मौके पर शनिवार को रैली निकाली। लोगों को जागरूक करने के लिए पृथ्वी को प्रदूषण मुक्त करने के नारे लगाए। अध्यापकों ने बच्चों के साथ संस्था के लोग भी शामिल थे। रैली डेहवा से होते हुए रानीखेड़ा और नवलखेड़ा गांव तक गई और बाद में संस्था पर इसका समापन हुआ। मोहनलालगंज से मुकेश द्विवेदी की रिपोर्ट, prime TV.
मऊ के जिलाधिकारी कार्यालय के बाहर एक विकलांग युवक प्रशासन से गुहार लगाता दिखा। दरअसल युवक और उसकी पत्नी दोनों ही नेत्रहीन है। युवक डी एम ऑफिस पर सरकारी आवास देने की गुहार लगा रहा था, लेकिन किसी ने उसकी गुहार नहीं सुनी।
मऊ में एक विकलांग युवक पिछले कई दिनों से जिला अधिकारी कार्यालय पर अपनी फरियाद लेकर पहुंच रहा है, लेकिन उसकी सुनने वाला कोई नहीं है। दरअसल युवक को एक सरकारी आवास की जरूरत है, जिसके लिए वो अक्सर डी एम कार्यालय पर अपनी अर्जी लेकर पहुंचता है, लेकिन उसकी गुहार कोई सुनने वाला नहीं है। विकलांग युवक की बातों की पुष्टि वकील अतुल राय बताते हैं कि जिलाधिकारी कार्यालय परिसर के बाहर रोजाना इस तरह के पीड़ित परेशान गरीब लोग जनपद के सुदूर इलाकों से आते हैं, लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं होती है।
को आवास की जरूरत है।
अच्छा, घर में कौन कौन लोग हैं?
घर पे बाप पिताजी हैं, भाई हैं लोग दो, और जो है कि औरत भी हमारी है।
तो घर
अब सर जो है कि पहले तो छः महीने पर जो है कि अठारह सौ रुपया मिल रहा था, इस समय जो है कि पंद्रह सौ रुपया तीन महीने पर मिल रहा है।
आप अच्छा, तो उतने से खर्चा चल जाता है?
अब क्या करें सर, नहीं ऐसा हो पाएगा तो फिर भी
भाई भाई आपको खिलाता पिलाता है कि नहीं?
नहीं सर, सब लोग अपन अलग अलग हैं।
सुनवाई के नाम पे केवल प्रार्थना पत्रों को जो है अग्रसारित कर दिया जाता है मात्र। अमुक अधिकारी के पास अब जाओ, कागज जा रहा है, निश्चित कार्य होगा, लेकिन वो कब होगा? उसी तर्ज पे सरकार चल रही है कि रामलला हम आएंगे, मंदिर भव्य बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। उसी तरीके से सरकार और अधिकारी काम चला रहे हैं।
दरअसल इस युवक और उसकी पत्नी दोनों ही नेत्रहीन हैं और वो सरकारी आवास देने की गुहार डी एम के पास लेकर आता है, लेकिन कोई उसकी गुहार सुनने वाला नहीं है। मऊ से आसिफ रिजवी की रिपोर्ट, प्राइम टीवी।
संभल में आवारा कुत्तों ने दो मासूम और एक युवती की जान ले ली, जबकि इन कुत्तों के आतंक से दर्जन भर लोग अस्पतालों में इलाज करा रहे हैं। नगरपालिका की नाकामी के चलते शहर में कुत्तों का आतंक बढ़ता जा रहा है।
संभल के चंदौसी इलाके में आवारा कुत्तों ने इन दिनों अपना आतंक बरपाया हुआ है। हालात इतने खराब हैं कि एक ही दिन में तीन लोगों की मौत हो गई है। मरने वालों में दो मासूम और एक युवती शामिल है। दरअसल आज से लगभग पंद्रह दिन पहले इलाके के ही आवारा कुत्ते ने लगभग दो दर्जन लोगों को अपना शिकार बनाया था, जिसके बाद आज एक के बाद एक तीन लोगों की मौत हो गई है। पाँच साल की मासूम जरीन अपने घर के बाहर खेल रही थी, तभी आवारा कुत्ते ने मासूम पर हमला कर दिया, जिसके बाद परिजन सरकारी अस्पताल पहुंचे, लेकिन यहां रेबीज के इंजेक्शन खत्म हो चुके थे, जिसके बाद इलाज के अभाव के चलते उसकी मौत हो गई।
हम इंजेक्शन लगवाने गए थे, उन्होंने पूरे लगाए ही नहीं।
हम्म।
एक लगा के दूसरा बोला कि दुकान से लेके हम दुकान के पैसे कहाँ से लेके आए, हम खुद सफाई बर्तन करते हैं, बताओ हमारे महीने पे तो पैसे मिलते हैं, रोज के थोड़ी नहीं मिलते हैं।
कितने दिन पहले काटा था इनके?
उसको काटा था, हाँ पंद्रह दिन पहले।
अच्छा, पंद्रह दिन पहले काटा था।
हम आठवें दिन ले गए थे क्योंकि आठ दिन को हमने कोई और दवाई खिलाई थी उसे देसी। उसके बाद हम इंजेक्शन लगवाने गए, उन्होंने एक लगाया, कह दिया दूसरे दिन को गए कि अब तुम कल लाना, कल गए तो कह रहे खत्म हो गए, फिर गए दूसरे दिन कि अब नहीं है तुम बाहर से ले आओ।
मुझे दो बच्चों का बताया, सी एम ओ ऑफिस से सी एम ओ मैम से बात हुई थी, तो उसमें पता चला कि मतलब दो बच्चों की मौत हुई है। लेकिन अब ये तो जैसे जांच का इशू है कि कब काटा, फर्स्ट इंजेक्शन उनका कब लगा, सेकंड लगवाया या नहीं लगवाया, या थर्ड कब लगा, लगा नहीं लगा। और ये तो जब तक विदाउट बगैर जांच के ये कहना मुश्किल है कि मतलब जैसे कब और कैसे मौत हुई।
अच्छा।
वहीं दूसरी तरफ उन्नीस साल की लड़की को भी आवारा कुत्तों ने काटा, लेकिन पैसा ना होने के चलते उसे अस्पताल से भगा दिया गया। इंजेक्शन ना मिलने से उसकी भी मौत हो गई। वहीं इन आरोपों से सी एच सी इंचार्ज ने मना किया है और खुद पर लगे आरोपों पर जांच करवाने का हवाला दिया है। संभल से सतीश सिंह की रिपोर्ट, prime TV.
Siddharthnagar में हिंदू युवा वाहिनी के प्रदेश प्रभारी व डुमरियागंज के विधायक राघवेंद्र प्रताप सिंह ने कुड़ी न्याय पंचायत में जन चौपाल लगाया। पंद्रह दिनों में समस्याओं के निस्तारण की बात भी कही।
सिद्धार्थनगर में हिंदू युवा वाहिनी प्रभारी और डुमरियागंज के विधायक ने चौपाल लगाई। यह चौपाल न्याय पंचायत में लगाई गई। वहां तहसीलदार, बी डी ओ, एस डी ओ, विद्युत के अलावा कई विभाग के अधिकारी व कर्मचारी मौजूद रहे।
जनता के दरबार में विधायक और अधिकारी, यह कार्यक्रम हम लोगों ने इसका नाम दिया है। एक न्याय पंचायत वाइज ये चल रहा है, जिसमें पहले से सेक्रेटरी लेखपालों ने पूरे न्याय पंचायत के टोले वाइज भ्रमण करके सूचना दिया, जिसके पास आवास की दिक्कत हो, पात्र अपात्र की समस्या हो, राशन कार्ड की दिक्कत हो, विधवा पेंशन की दिक्कत हो, वृद्धा पेंशन की दिक्कत हो, विकलांगता की समस्या हो, पेंशन ना मिल रहा हो, ये सारी समस्याओं के निदान के लिए हमारे सभी विभागों के अधिकारी कि यहाँ पे बैठाए गए हैं। हमारी मोदी जी की सरकार, पूज्य योगी जी की सरकार कोई भी योजना गरीबों से शुरू कर रही है।
इस मौके पर भारी संख्या में आए फरियादियों ने अपनी समस्याओं को विधायक को बताया। विधायक राघवेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि लोगों की समस्याओं को पंद्रह दिन में निस्तारण के लिए एक टीम गठित कराई गई है। सिद्धार्थनगर से बलराम त्रिपाठी की रिपोर्ट, prime TV.